हलो वेल्कम बैक मेरा नाम दॉक्टर दीपक केड़कर है मैं मनोविकार सेख्षरोग सम्मोहन तथा विसनमुक्ती तग्य हूं महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूं हमारे हैं दो हॉस्पिटल है जिसमें हम मनोरुगुन तथा विसनी लोगों को रिष्टारों के साथ में भरती करते हैं और एक दुसरा हॉस्पिटल है जहां मनोरुगुन तथा विसनी लोगों को बिना अर्ष्टार भरती करते हैं मेरे ओपीडी में काफी सारे लोग जो आते हैं उसमें से बहुत ज्यादा कॉमनली एक बिमारी जो दिखाई देती है वह जनरलाइस्ट anxiety disorder चिंता की बिमारी और यह जो लोग है यह जो पेशेंट्स है इनको छोड़ी बात के ऊपर चिंता आती रहती है और वो चिंता हर्क्षेत्रम है मतलब उनको बच्ची की पड़ाई होंगी की नहीं आज का दिन कैसा जाएगा यदि लेड़ी है तो आज का खाना में पका सकूंगी की नहीं सकूंगी या मैं काम पर जा सकूंगा की नहीं जा सकूंगा वहां काम पर जाओंगा तो बहुत मुसे कोई तकलित देंगा क्या मे में चिनता है। रिष्क के मार चुनता है। वहां उसके चिनता है। के बारे में चिंता है कि मेरी हेल्थ कैसी होंगी मेरे संबंद कैसे रहेंगे तिरी फ्यूचर के बारे में चिंता है भविश्य में क्या होंगा ऐसी बात-बात में छोड़ी बात में भी उनको चिंता लगे रहती है और उनको जीवन जीना जो है देने देन जीवन उसमें उनक तो हम समझ सकते कि इसको Generalized Anxiety Disorder है और मैं जो भी लक्षन बता रहा हूँ वो 6 में से कम से कम 3 लक्षन होना जरूरी है 6 महने के लिए और 6 महने मतलब 6 महने 6 महने में से काफी सारी दिन तो लक्षन डिखना जरूरी है तो सबसे पहला लक्षन क्या है एक नंबर का वह बेचेन यह लोग बहुत बेचेन रहते हैं तो दूसरा जो रहता है वह जल्दी थकाना ना इजी फटिक अबिलिटी जल्दी थक जाते हैं थोड़ा काम किया कि थक जाएंगे उनको उच्छा कम रहता है और जल्दी थक जाते हैं तीसरा है कि एक जगधा पर मन केंदरित नहीं कर सकना concentration issue या ऐसा लगता हूं को कि अपना mind यो blank हो गया खाली हो गया अपना मन blank हो गया ऐसा होता है फिर चोटा है कि irritability चिड़ चिड़ापन छोड़ी बात के उपर वो गुस्सा करेंगे चिड़ेंगे पांचवा होता है कि mass patient जो है muscles उसमें tension रहता है फिर दर्ध होता है तो mass patient मे पूरी नीन लगना या जल्दी नीन खुल जाना या जल्दी fresh नीन मतलब fresh नहीं लगना जीन के बाद में ऐसा होता है कि यह लोगों को हर चीज में चिंटा है स्त्री और पुरुष इसका रिश्यों देखा तो दो स्त्री के पीछे एक पुरुष को यह भी हमारे दिखाई देती है देननी जीमन में तनाव है जैसा मैंने पहले बता है कि नोक्री रंदाब रिस्ते सब जगह है और यह जो लक्षन है यह लक्षन यह शराप से होते है तो फिर जन्रल एंग्जाइटी डिसॉर्डर यह नहीं है शराप कैनाबीज या कोई मेडिसीन ले रहे या थार इसका इलाज क्या है इसका इलाज जो है वह है cognitive behavior therapy CBT बोलते हो उसको cognitive behavior therapy उसका जिकरा भी detail में करना मुश्किल है तो हम दवाई देते अंग्जियोलीटिक्स जिससे anxiety कम होती है वो दवाईया है relaxation ठीरेपी है जिसमें मैं hetero-hypnotism करता हूँ मतलब मैं hypnotize करता हूँ और hypnotize करके उनको relaxation करके उनको visualize करने के लिए बूलता हूँ और जहाँ जहाँ उनको तनाव रहता है वहाँ-वहाँ visualize करके वो relax रह रहे ऐसे उनको सूचना है देता हूँ हेत्र हिपनोड़ किया होगा? वर्स कम वर्स किया होगा? बूरे से बूरा क्या होगा? इतनी चिंता क्यों है? किस बात की चिंता है? आपको हरनम जो? यह मंऄ में चिंता है? कुछ तभी कम ज्यादा हो जाएंगा उसकी चिंता रहती है मैं लो होंगा क्या क्यों इतना टेंशन ले रहे हो तो इसके बारे में चर्चा होती है तो उनको यह समझ में आता है कि नहीं मैं जो चिंता करता हूँ खामोखाब चिंता करता हूँ तो काग्निटिव फिर तरपी रिलाक्सेशन तरपे से बहुत फैदा होता है तुरन देदी चाहिए तो मेडिसिन लिया तो उससे भी काफी अच्छा फैदा होता है आपके संपर्ख में काफी लोग ऐसे होंगे कि जिनको यह बिमारी होंगी जिनको इसी तकलीव होंगी मगर वो डॉक्टर के पास में जा जाती है उत्पादन ख्षमता कम हो जाती है तो यह लोगों को यह आप उनको इनफार्म करते बताते हैं तो उनका जीवन अच्छा हो जाएगा और हमारा जो मिशन है कि सब के लिए मानसिक स्वास्तिय और वेसल मुक्त भारत उसमें आपका हाथ लग जाएगा तो आप जार पहले आजाएगा और मेरे वीडियो आप सबसे पहले देख सब होंगे आपके फेस्बूक के ऊपर वाट्सैप के ग्रूप के ऊपर आप शेयर करो और यह जो कारी हमने लिया है उसमें आपको भी हाथ लगाओ थैंक्यू वेरी मुच